The main current pass through the galvanometer, मतलब ऑन, मतलब जो करंट galvanometer में जा रही है, और समझो in ammeter point by main current pass through the galvanometer, ammeter की जो भी करंट है उसका 0.2% galvanometer में जा रही है। If the resistance of galvanometer capital G है तो रेजिस्टेंस ऑफ आमीटर, सबसे पहले देख लेते हैं आमीटर बनता कैसे galvanometer से। ये एक galvanometer है और आमीटर बनाने के लिए हम एक शंट कनेक्ट कर देते हैं इधर, शंट जिसकी रेजिस्टेंस आ है, तो ये यस है, तो ये जो पूरा डिवाइस, ये जो यहाँ से मेन करंट आई जो जा रही है, this is the main current, और यहाँ से galvanometer में आई जी जो कि बहुत ही कम जाती है, और क्योंकि ये जो है वो बहुत लो रेजिस्टेंस होता है ये वाले जी, तो ये पूरा जो डिवाइस है, पूरा जो सर्किट है ये पूरा, उसको हम बोलते हैं आमीटर। ये एक आमीटर की तरह काम करता है, करंट कैलकुलेशन की तरह काम करता है, यहाँ से हम करंट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये कहता है कि जो आमीटर की इस पूरे में जो करंट आई जा रही है, इस पूरे सर्किट में जो करंट आई है, मेन करंट है, वो आमीटर की रीडिंग है। तो उस कहता है कि in ammeter 0.2% main current pass through the galvanometer, मतलब galvanometer में जो करंट आईजी गई है, जो आईजी है, मेन करंट आई का 0.2% है, मतलब IG is, IG is 0.2% of main current I, ये हो गया 0.2%। इसको और अच्छे से लिख लो तो 0.2 अपॉन हंड्रेड और मेन करंट आई, तो मेन करंट आई यहाँ से अगर आप तुम देखोगे तो पॉइंट, टू बाई टू से यहाँ से, यहाँ से मल्टीप्लाई कर दोगे, 10 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये 10 से मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट हट जाएगा और ये फाइनली मुझे मिल जाएगा यहाँ से। हाँ, तो यहाँ से जो आई जी की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी आई अपान आई अपान 1500, तो ये आई जी आ गया इतना। और ऑब्वियसली देखो जो galvanometer होता है इसमें बहुत कम करंट जाती है यार, इसके अंदर कॉइल लगा हुआ है, ठीक है, लो रेजिस्टेंस, बहुत ज़्यादा करंट जाएगा तो ये कॉइल जल जाएगा यार। तो जो ज़्यादा से ज़्यादा करंट ये बाईपास की तरह काम करता है, जैसे नहीं होता बाईपास होता है, तो ये बाईपास की ज़्यादा से ज़्यादा मेजोरिटी करंट इधर से निकल जाती है, इसलिए 0.2% बहुत कम करंट इससे जा रही है। ये कॉन्सेप्ट याद रखना, कई जगह काम आएगा। तो बहुत कम करंट इससे जाती है और वो 0.2% है। आ, तो यहाँ से आईजी, तो इसमें शंट में कितनी करंट गई, आईएस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो आईएस की जो वैल्यू आ जाएगी वो आई माइनस आई जी आ जाएगी यार। तो आई मेन करंट है, यहाँ से मुझे मिल जाएगा आई माइनस आई जी की वैल्यू आई अपान ये 500 और ये आ जाएगा 499 I upon 500, that is the I S current through the shunt. तो पूछा क्या है ये हमें रेजिस्टेंस ऑफ द आमीटर, मतलब इस पूरे की रेजिस्टेंस हमें निकालनी है।
Then resistance of galvanometer, resistance of the ammeter, मतलब इस पूरे की हमें रेजिस्टेंस निकालनी है। तो इस पूरे की अगर मैं रेजिस्टेंस निकालूं तो यहाँ से अगर रेजिस्टेंस पूछा गया इस पूरे का रेजिस्टेंस निकालना, तो इस पूरे का रेजिस्टेंस अगर आमीटर की रेजिस्टेंस आर है, इस पूरे का रेजिस्टेंस, उसकी वैल्यू होगी one upon capital G plus one upon capital S. तो जो सोल्यूशन है देख रहे हो सब जी के टर्म में यार, तो एस को रिप्लेस करना पड़ेगा ना हमें, एस को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा, जी के टर्म में लिखना पड़ेगा। एस को जी के टर्म में कैसे लिखें यार, ये लॉजिक तो हमें सोचना पड़ेगा ना यहाँ। तो एस को जी के टर्म में लिखें, इस पॉइंट वन और पॉइंट टू के अक्रॉस व्हाट एवर जो भी पोटेंशियल डिफरेंस है इसका और इसका, उन दोनों का सेम होगा, मतलब galvanometer और, अ, शंट के अक्रॉस। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब मैं यहाँ इस, इस सर्किट से मैं लिख सकता हूँ कि आई जी और मल्टीप्लाइड बाई galvanometer का resistance must be equal to I S multiplied by shunt का रेजिस्टेंस, और आई जी की वैल्यू आई अपान फाइव हंड्रेड है और multiplied by G, I S की वैल्यू फोर नाइन नाइन और फाइव हंड्रेड आई और मल्टीप्लाइड बाई एस की वैल्यू, तो आई ने आई को ख़त्म कर दिया, तो यहाँ, यहाँ से जो शंट की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड ने ख़त्म कर दिया और G upon four hundred ninety nine, this is the value of the shunt in term of G. और ये यहाँ पर अगर ला के रखोगे तो वन अपॉन आर की जो वैल्यू आएगी one upon G plus one upon S, S की वैल्यू है फोर नाइन नाइन, अ, यहाँ से एस की वैल्यू रखोगे तो कैपिटल जी और फोर नाइन नाइन ऊपर चला जाएगा, मतलब ये आ जाएगा फाइव हंड्रेड कैपिटल जी, मतलब आर की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से capital G upon four, capital G upon five hundred यार, capital G upon five hundred, this is the final solution, this is the total resistance of the ammeter. तो ये जी अपॉन फाइव हंड्रेड इस हिसाब से हम लोगों का सी ऑप्शन सही बनता है। वीडियो पॉज करो, सॉल्व।